हेलो स्टूडेंट, आज समीकरण के अंतर्गत प्रश्नावली चार दशमलव एक का दूसरा का आठवां प्रश्न से हल करना शुरू करेंगे। मैं हूं parmanand patel, स्वागत है आपका आपके अपने channel PN PATEL CLASSES पर। तो आइए देखते हैं प्रश्न। समीकरण को हल कीजिए एवं उत्तर की जांच कीजिए। अब आपको लग रहा होगा कि वही वही क्वेश्चन जो है रिपीट होने लगा है, क्योंकि ज़्यादा चेंजेस नहीं है। ये नौवां प्रश्न आपको बिल्कुल अलग टाइप का मिलेगा। आठवां जो है पिछला हम हल कर चुके हैं उस टाइप का है, फिर भी हम ये प्रश्न जो है देख लेते हैं। यहाँ दिया गया है तीन एम धन दो बटे तीन बराबर सत्रह बटे तीन। अब यहाँ पे चूंकि दोनों तरफ पूरा का पूरा बटे में है, तीन एम धन दो पूरे के बटे में है तीन और ये सत्रह बटे तीन, तो दोनों तरफ पूरा का पूरा बटे में है, तो हम सीधा सीधा जो है तिर्यक गुणा कर देते हैं। ये सबसे आसान तरीका होगा। तो तीन का गुणा इधर हम तीन एम धन दो से करेंगे और इस तीन का गुणा जो है हम सत्रह से करेंगे, और इसको क्या बोला जाता है, तिर्यक गुणा। तो यहां लिख देंगे तिर्यक गुणा करने पर क्या हो जाएगा, तीन का गुणा तीन एम से करेंगे तो तीन तिया नौ एम धन तीन का गुणा दो से करेंगे तीन दूनी छह और सत्रह गुणी तीन यानी कि सत्रह तिया हो जाता है इक्यावन। अब यहाँ पे नौ एम के साथ में छह जुड़ रहा है, दूसरे पक्ष में ले जाएंगे तो छह क्या हो जाएगा, घट जाएगा। नौ एम बराबर, अब इक्यावन में जो है छह घटा दीजिए, कितना आएगा आपका पैंतालीस, और बड़े का चिन्ह धन है तो ये भी क्या रहेगा, धन। यहां पर हमने क्या किया, पक्षांतर लिख दीजिए, ज्यादा अच्छा होगा, पक्षांतर करने पर। अब ये हो गया, m का मान चाहिए तो m के साथ नौ का गुणा हो रहा है, दूसरे तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा। तो m बराबर नौ से पैंतालीस को भाग दीजिए, नौ पंचे पैंतालीस। इस प्रकार से m का मान हमको कितना मिला, पाँच। ये हमारा आंसर हो जाता है। क्या किए एक बार देख लीजिए, तिर्यक गुणा किए हैं, तीन का गुणा तीन एम धन दो से, सत्रह का गुणा तीन से, तो ये दोनों का गुणा किए तीन तिया नौ एम और तीन का गुणा दो से किए तीन दूनी छः, और ये हो गया सत्रह तिया इक्यावन। छः यहाँ पर जुड़ रहा है, दूसरे तरफ ले गए तो उधर जो है घट जाएगा, नौ एम बराबर इक्यावन ऋण छः।
इक्यावन में छः घटा दिए पैंतालीस, बड़े का चिन्ह धन है तो धन। अब यहाँ m के साथ नौ का गुणा हो रहा था, दूसरे पक्ष में ले जाएंगे भाग हो जाएगा, तो नौ से पैंतालीस को भाग दें, नौ पंचे पैंतालीस। अब यहाँ पर उत्तर की जांच जब हम करेंगे तो उत्तर की जांच के लिए क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड में हम मान को रख के देखेंगे। लेफ्ट हैंड साइड में है तीन एम धन दो बटे तीन। अब यहाँ पर m के जगह जो मान आया है पाँच, उसको रखिए, धन दो बटे तीन, तीन पंचे पंद्रह धन दो बटे तीन, तो पंद्रह और दो हो जाएगा सत्रह बटे तीन, और यही जो है समीकरण के राइट हैंड में है, तो बराबर लिख देंगे राइट हैंड साइड। चूंकि मान रखने के बाद लेफ्ट हैंड और राइट हैंड बराबर आ गए, यानी कि हमारा उत्तर जो है कैसा हो गया, सही हो गया। तो इस प्रकार से हम लिख दिए, अतः उत्तर सही है। तो ये हो गया आपका दूसरा का आठवां। इसी में एक और क्वेश्चन दिया गया है हमको, दो दशमलव पाँच एक्स धन तीन दशमलव पाँच बराबर छः। अब अभी तक हमने दशमलव वाला समीकरण में हल नहीं किया था, ये पहला प्रश्न है जिसमें दशमलव हमको दिया गया है। तो देखते हैं, दो दशमलव पाँच एक्स धन तीन दशमलव पाँच बराबर छः। अब यहाँ पर जो है आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, इसको भी मैं दो अलग-अलग तरीके से हल करके बताऊंगा। सबसे पहले तो यहाँ पे दो दशमलव पाँच एक्स के साथ तीन दशमलव पाँच जुड़ रहा है, हम दूसरे तरफ अगर ले जाएं तो यहाँ जा कर के घटेगा, तो ये हो गया छः ऋण तीन दशमलव पाँच। हमने क्या किया यहाँ पे, पक्षांतर, तो यहाँ हम लिखेंगे पक्षांतर करने पर। अब यहाँ पे दो दशमलव पाँच एक्स बराबर छः में आपको तीन दशमलव पाँच को घटाना है, तो ध्यान रखिए यहाँ पे छः के बाद दशमलव, मतलब छः में दशमलव नहीं है तो जस्ट इस संख्या के बाद में दशमलव है ऐसा हम मानते हैं, तो छः दशमलव शून्य कर दिया और तीन दशमलव पाँच, क्योंकि जोड़ना या घटाना में दशमलव एक सीध में होता है, दशमलव के बाद वाला एक साइड लिखाता है, दशमलव के पहले वाला एक साइड लिखाता है। अब यहाँ पे शून्य में पाँच तो घटेगा नहीं, यहाँ से उधार लेंगे हो जाएगा दस, दस में पाँच घटा देंगे पाँच, यहाँ कितना बचा पाँच, पाँच में तीन घटाइए कितना आएगा दो, और बड़े का चिन्ह धन है तो ये भी धन, यानी कि कितना आ गया ये दो दशमलव पाँच। ठीक है, अब ये दो दशमलव पाँच तो आ गया, इसके बाद हम क्या करें, दो दशमलव पाँच के साथ में जो है ये एक्स और दो दशमलव पाँच का जो है यहाँ पे क्या हो रहा है, गुणा, दूसरे तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, निश्चित रूप से भाग हो जाएगा। तो ये x बराबर दो दशमलव पाँच बटे दो दशमलव पाँच, अंश और हर दोनों बराबर हैं, यानी कि सीधा सीधा कट जाएगा और x का मान कितना आ जाता है, एक, और यही हमारा क्या हो जाता है, आंसर। तो यहाँ पर हमको x का मान कितना प्राप्त हुआ, एक। ये जो है हल करने का पहला तरीका था। इसी को मैं एक और तरीके से हल करके बताता हूँ। यहीं पर इसको देख लेते हैं। जैसे हमको पता है कि ये दो दशमलव पाँच में से अगर हमको दशमलव हटाना हो तो क्या करते, यहाँ बटे करते, दशमलव के लिए एक, इसके बाद एक अंक है तो एक जीरो और दशमलव हट जाता। यानी कि दो दशमलव पाँच को हम क्या लिख सकते हैं, पच्चीस बटे दस, साथ में क्या है, एक्स धन, इसके लिए भी वही प्रक्रिया, दशमलव के लिए एक, दशमलव के बाद एक अंक तो एक जीरो और ये हो जाता पैंतीस बराबर कितना, छः। अब दोनों के हर में समान संख्या है तो लघुत्तम भी क्या आएगा, दस ही आएगा। अंश में जो है लिख दीजिए पच्चीस एक्स धन पैंतीस बराबर इधर क्या, साठ। अब दस का लेफ्ट हैंड में क्या हो रहा है, भाग, उधर जाके क्या हो जाता, गुणा हो जाता। तो ये होगा पच्चीस एक्स धन पैंतीस बराबर, इन दोनों का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, छह सौ, है ना, साठ गुणित दस करेंगे छह सौ। इसके बाद पच्चीस एक्स के साथ जो है पैंतीस जुड़ रहा है, दूसरे पक्ष में जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये भाग हो जाएगा, तो छह सौ ऋण कितना हो जाएगा, पैंतीस। ठीक है, सॉरी यहाँ पर एक मिस्टेक कर रहे हैं हम लोग, ये छः है, मैं साठ लिख दिया था, तो ये छः है तो यहाँ पे कितना आएगा, साठ आएगा, मतलब साठ ऋण पैंतीस होगा। ठीक, गलती सुधार ली हमने टाइम से। अब ये साठ में पैंतीस आप माइनस कर दीजिए, उधार लेंगे दस, दस में पाँच गया पाँच, यहाँ कितना बचा पाँच, पाँच में तीन घटाएंगे दो, यानी कि पच्चीस एक्स बराबर यहाँ भी क्या आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। अब x के साथ पच्चीस का गुणा है, दूसरे तरफ ले जाएंगे भाग हो जाएगा, पच्चीस से कम पच्चीस से कम, तो x का मान कितना आ जाता है, एक, और ये हमारा आंसर। तो देखिए यहाँ पे पहले कंडीशन में भी x का मान एक आया था और यहाँ पर दूसरे तरीके से हल किए फिर भी x का मान कितना आया, एक आया है। शायद यहाँ पर कट रहा होगा तो मैं इसको आगे लिख देता हूँ।
पच्चीस एक्स बराबर पच्चीस के बाद x बराबर पच्चीस बटे पच्चीस, पच्चीस से कम पच्चीस से कम, तो x का मान एक, ये हमारा आंसर आ रहा है। ठीक, अब रही बात उत्तर की जांच करने की, तो उत्तर की जांच भी हम कर लेते हैं। उत्तर की जांच में दो दशमलव पाँच एक्स धन तीन दशमलव पाँच, ये हमारा समीकरण का लेफ्ट हैंड साइड है। यहाँ पर दो दशमलव पाँच और x का मान एक प्राप्त हुआ था तो हम रख देते हैं उसको। एक का गुणा दो दशमलव पाँच से कीजिए, वही आएगा दो दशमलव पाँच धन तीन दशमलव पाँच। अब इन दोनों को आप जोड़ दीजिए, दो दशमलव पाँच तीन दशमलव पाँच, पाँच पाँच दस का शून्य, हासिल आया एक, दशमलव दशमलव है तो दशमलव लगेगा, तीन दो पाँच और एक छः, तो छः दशमलव शून्य, और छः दशमलव शून्य को आप क्या लिख सकते हो, छः लिख सकते हो। और ये किसके बराबर है, समीकरण के राइट हैंड साइड के बराबर है। अतः उत्तर कैसा हो जाता है, सही। तो इस प्रकार से हमने दोनों क्वेश्चन को जो है दो अलग-अलग विधि से हल करके देखे और उत्तर की जांच करके देख लिए। तो इस प्रकार से जो है अब प्रश्नावली चार दशमलव एक कंप्लीट होता है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।